ये कह रखा है कि दो स्मॉल मेटल स्फीयर हैं ए और बी के, जिसमें हर एक का रेडियस छोटा आर है और इनको कनेक्ट किया गया है एक कंडक्टिंग थ्रेड के साथ, यानी कि इसमें चार्ज एक्सचेंज हो सकता है फ्रॉम ईच अदर, है ना। और यहाँ पर जो है ये कहा गया है कि चार्ज क्यू को तुमने यहाँ पे प्लेस किया गया है और ये दो अजम्पशन दे रखे हैं कि जो इनके बीच का गैप है वो भी इनकी रेडियस के मुकाबले बहुत ज्यादा है और इनके बीच का गैप भी बहुत ज्यादा है। पूछा है कि इंड्यूस चार्जेस जो हैं वो कितने होंगे, उसका मॉडुलस पूछा है, ठीक है। तो शायद किसी बच्चे ने कुछ जवाब दिया है तो हम देख लेते हैं। हाँ ठीक है, मेरे ख्याल से ठीक है, मतलब कुछ ऐसा ही है, हम चेक करते हैं क्या जवाब आएगा अल्टीमेटली। देखो जब भी अगर मैं एक अंडरलाइंग कंसेप्ट तुम्हें बताऊँ इंड्यूस चार्जेस में, तो हमेशा जो हम इंड्यूस चार्जेस का वैल्यू है ना वो मोस्ट ऑफ द केसेस में हम, अ, पोटेंशियल की हेल्प से ही निकालते हैं, ठीक है। आमतौर पर ये ऐसे क्वेश्चन कहाँ पूछे जाते हैं, इंड्यूस चार्जेस क्वेश्चन पूछे जाते हैं जहाँ पर, अ, हमारा किसी कंडक्टर को अर्थ कर देते हैं वो, है ना, उस तरह के, अ, या, अ, उस तरह के क्वेश्चन में ही आमतौर पर हमसे इंड्यूस चार्जेस पूछे जाते हैं, ठीक है। तो अगर अर्थ करते हैं तो वहाँ का पोटेंशियल जीरो हो जाता है, ठीक है। तो लेकिन यहाँ पे तो किसी का अर्थिंग नहीं कर रखा, लेकिन जब तक तुम्हें, जब तक तुम्हें कोई पोटेंशियल के रिगार्डिंग कोई इंफॉर्मेशन नहीं मिलेगी तो यहाँ पर इंड्यूस चार्जेस निकालने मुश्किल हो जाएँगे। तो यहाँ पर हमें अर्थ तो नहीं कर रखा, लेकिन फिर भी एक पोटेंशियल के रिगार्डिंग हमें इंफॉर्मेशन दे रखी है। वो क्या दे रखी है कि ये जो तुम्हारी जो रोड है ना, क्योंकि ये कंडक्टिंग रोड है तो जो इसका जो पोटेंशियल होगा वही इसका पोटेंशियल होगा। तो यहाँ पे हमें एक इंफॉर्मेशन बोल सकते हैं कि वीए जो है वो हमारा वीबी के बराबर होना चाहिए, ठीक है। अब वीए हम कहाँ पे निकालेंगे, हम जानते हैं कंडक्टर के अंदर तो फील्ड होती नहीं है, तो अगर कोई भी हम कंडक्टर लेते हैं तो अगर मैं सरफेस का जो पोटेंशियल है मैं बोल सकता हूँ कि वही पोटेंशियल होगा जो सेंटर का पोटेंशियल होगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे वी ए सी भी बोल सकता हूँ कि वी ए के जो सेंटर पे जो पोटेंशियल होगा वही बी के सेंटर के भी पोटेंशियल होगा, ठीक है, क्योंकि जो सरफेस पे पोटेंशियल है वही सेंटर पे भी होता है, क्योंकि अंदर कोई चार्ज थोड़ी रखा है कि कोई अलग पोटेंशियल हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम ये वाली बात कह सकते हैं, है ना। तो यहाँ पर हम ये वाली बात कह सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, अब हम क्या करेंगे, सपोज करो मैंने मान लिया कि यहाँ पे नेगेटिव चार्ज आ गया, भाई स्टार्टिंग में तो ये दोनों न्यूट्रल ही थे, ऐसा कहीं मेंशन है, आ, ऐसा मेंशन तो नहीं किया इसने, लेकिन कोई चार्ज भी मेंशन नहीं किया है, तो इनिशियली हम इनको न्यूट्रल लेकर के चलेंगे। तो यहाँ पे सपोज करो मैंने मान लिया कि माइनस क्यू का चार्ज इंड्यूस हुआ, तो यहाँ पे अपने आप ही क्या होगा, प्लस क्यू का चार्ज इंड्यूस होगा। इसके क्वेश्चन से भी मालूम पड़ रहा है what are the moduli of charge induce, मतलब ऑन the sphere, यानी कि दोनों पे जो चार्ज इंड्यूस है वो तो सेम ही होगा, सिर्फ साइन जो है वो ऑपोजिट होगा। तो मैंने इसको माइनस क्यू मान लिया, इसको प्लस क्यू मान लिया, ज्यादा सोचा नहीं कि कौन सा प्लस होना चाहिए कौन सा माइनस होना चाहिए, बस ऐसी जो इंट्यूशन आई वो मान ली। अगर मैंने गलत माना है तो मेरा क्यू का वैल्यू नेगेटिव निकल करके आ जाएगा, तो मुझे मालूम पड़ जाएगा मैंने गलत माना है। अब करना क्या है, मैं पहले सेंटर पे निकालता हूं ए के, तो मैं क्या लिखूँगा ए के सेंटर पे, इसकी वजह से लिखूँगा, क्या आएगा के क्यू अपॉन में एल, फिर मैं इसकी खुद की वजह से लिखूँगा तो खुद की वजह से सेंटर पे कितना आता है? माइनस का के क्यू बाय are. अब ऐसा भी हो सकता है कि ये चार्ज तुम्हारा नॉन यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड हो। तो सबसे जो की पॉइंट है वो यही है कि अगर चार्ज नॉन ऐसा हो ना कि ये प्लस क्यू है यहाँ पर और यहाँ पर यहाँ पे तुमने प्लस क्यू रखा हुआ है, ठीक है, तो ऐसा, हालाँकि यहाँ पे तो अगर दोनों सेम होंगे, मे भी इसका वैल्यू कुछ अलग हो, ये हमारा लेट से इसको मैं क्यू वन बोल देता हूँ क्योंकि ये कोई जरूरी नहीं क्यू के बराबर हो, तो यहाँ पर हमारा क्यू है, यहाँ पर हमारा क्यू वन है, ठीक है। तो ऐसा हो सकता है कि सपोज करो ये वाला चार्ज बड़ा हो तो ज्यादा नेगेटिव चार्ज जो है वो इधर की तरफ रहे और इधर की तरफ नेगेटिव कम रहे, क्योंकि ये चार्ज छोटा है तुम्हारा ना, नेगेटिव तो पॉजिटिव से अट्रैक्ट होगा। बट अगर तुम्हारा नॉन यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन है तो भी मैं यहाँ पर ये वाली बात कह सकता हूँ कि सेंटर पर जो पोटेंशियल है मेरा वो के क्यू बाय are ही होता है, ठीक है। ये वाली बात सारे जानते हैं ना, एक ये क्रिटिकल बात है कि अगर रिंग में या स्फेयर में चार्ज तुम्हारा नॉन यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है तो भी तुम सेंटर पे पोटेंशियल के क्यू बाय are लिख सकते हो, क्योंकि यहाँ पर ये वेक्टर क्वांटिटी नहीं है, वेक्टर क्वांटिटी नहीं है तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वैल्यू कहाँ पर ये इलेक्ट्रॉन ज्यादा है, कहाँ पर ये नेगेटिव चार्ज ज्यादा है, कहाँ पर ये नेगेटिव चार्ज कम है, क्योंकि वो सारे स्केलरली ऐड होने वाले हैं। बस हमें पूरे चार्ज का सम मालूम होना चाहिए और ये जो फिगर है इस ये स्फेयर होनी चाहिए या डिस्क होनी या रिंग होनी चाहिए, ताकि सारों का जो डिस्टेंस है वो यहाँ से आर ही बन पाए, ठीक है। अगर आर्बिट्री ले लोगे फिर तो फंस जाओगे, जाहिर सी बात है डिस्टेंस नहीं लिख पाओगे, ठीक है। चार्ज मालूम होना चाहिए टोटल कितना है और पूरे पूरे चार्ज का डिस्टेंस जो है वो हमें मालूम होना चाहिए जो कि आर के बराबर है, ठीक है। तो हम यहाँ पर लिख पाएँगे, तो हमें नॉन यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन से यहाँ पर कोई भी आपत्ति नहीं है सच, ठीक है। तो अगर हमें कोई आपत्ति नहीं है तो हम इसमें आगे बढ़ सकते हैं। तो हम इसमें आगे बढ़ेंगे तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, तो ये हो गया हमारा के क्यू बाई एल इसकी वजह से, और ये नॉन यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है और वैल्यू इस पे आज क्यू वन है, लेकिन फिर भी हम ये इसको लिख पाएँगे minus K Q one by R. यहाँ पर भी हमारा जो है अगर हम देखेंगे तो चार्ज का वैल्यू कितना हो गया, यहाँ पर हमारा क्यू वन हो गया है, ठीक है। और इसकी वजह से अगर हम यहाँ पे पोटेंशियल लिखेंगे, क्योंकि ये बहुत छोटा है इस पॉइंट के, और अब तुम, अब तुम यहाँ पे ये वाली बात बोल सकते हो कि सर यहाँ पे तो आपने बोल दिया कि नॉन यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है तो सेंटर पे फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन यहाँ पर भी तो नॉन यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट होगा, क्योंकि ना, तो क्योंकि ये भी तो एक स्फेयर ही है, तो इस, इसमें तो हमें बाहर वाले पॉइंट पे लिख रहे हैं, लेकिन ये हमारा जो डिस्टेंस है ये बहुत बहुत ज्यादा है, तो इसको हम करीब करीब पॉइंट ही कंसीडर करेंगे। तो पॉइंट कंसीडर करेंगे तो इसके लिए भी हम आसानी से लिख पाएँगे। हम क्या लिख पाएँगे, देखो छोटी छोटी बातें हैं, लेकिन तुम चाहो तो इनको ओवरलुक भी कर सकते हो और तुम चाहो तो इन पे ध्यान दे करके, हो सकता है कि प्राची ने जैसे आंसर निकाला है लेकिन प्राची ने इन बातों को ओवरलुक कर लिया, ऐसा it might be possible, मैं सिर्फ ये बता रहा हूँ तुम्हें, मैं ये नहीं कह रहा हूँ तुमने ओवरलुक किया ही है, लेकिन ये तुम्हारे बताते हैं कि तुम्हारे कंसेप्ट जो है वो कितने स्ट्रोंग है, है ना। तो यहाँ पर जो है चार्ज में भी नॉन यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड हो, जिसका मैं इलेक्ट्रिक फील्ड या पोटेंशियल बाहर नहीं लिख पाता, पोटेंशियल बोलना चाहिए, इलेक्ट्रिक फील्ड तो नहीं बोलना चाहिए, इलेक्ट्रिक फील्ड तो हम सेंटर पे भी नहीं लिख पाएँगे, है ना। अगर, अगर नॉन यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूट होगा तो हम पोटेंशियल सेंटर पे जरूर लिख सकते हैं, लेकिन इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं लिख पाएँगे जब तक हमें इस जो डिस्ट्रीब्यूशन का एक्सप्रेशन ना दिया जाए, ठीक है? ये वाली बात सारी समझते हैं क्योंकि यहाँ पे डायरेक्शन होती है। यहाँ पर ये ज़्यादा है है ना, ये कम है तो इसका इलेक्ट्रिक फ़ील्ड का डायरेक्शन होता है। तो कैसे ऐड होगा, वो इस बात पे डिपेंड करता है कि किस तरह से वो चार्ज तुम्हारा डिस्ट्रीब्यूटेड है। बट पोटेंशियल में क्योंकि डायरेक्शन नहीं होती तो ये वाली बात मायने नहीं रखती है। बस अब चार्ज का मैग्नीट्यूड और जो है वो उस सारे सारे सरफेस का सेंटर से एक ही डिस्टेंस होना चाहिए, वो मायने रखता है, ठीक है? खैर तो इस वाले का हम यहाँ पे क्यों लिख पा रहे हैं नॉन यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूट होने के बावजूद भी? अगर कोई में से ये बोले कि ये चार्ज कुछ ऐसे डिस्ट्रीब्यूटेड है तो क्या मैं यहाँ पे पोटेंशियल लिख सकता हूँ? मैं नहीं लिख सकता हूँ पोटेंशियल यहाँ पे, ठीक है? इसकी वजह से। के क्यू बाय are नहीं लिख सकता हूँ अगर ये डिस्टेंस are है। लेकिन अगर ये बहुत दूर की अगर तुम बात करोगे तो इसको मैं करीब करीब पॉइंट कंसीडर करके फिर ये वाला एक्सप्रेशन मैं लिख सकता हूँ। वही काम हम यहाँ पे करने की कोशिश कर रहे हैं। तो अगर हम वही काम यहाँ पे करने की कोशिश करेंगे, ये आने वाले क्वेश्चन में बड़ी इंपॉर्टेंट होने वाली ये बातें जो मैं तुम्हें बता रहा हूँ अभी, क्योंकि हम आगे इंड्यूस चार्जेस का एक सीरीज़ ही करने वाले हैं सॉर्ट ऑफ़ तो वहाँ पर ये वाली चीज़ें काम आएँगी हमारे। खैर के क्यू बाय एल इसकी वजह से कितना हो गया? माइनस का K Q one by R इसकी वजह से कितना हो गया? प्लस का K Q one by A ये हो गया इस सेंट, इसके सेंटर पे तीनों के कारण पोटेंशियल अब बी के सेंटर पे तीनों के कारण पोटेंशियल बोलेंगे तो कितना हो जाएगा? K Q L plus A इसके खुद के कारण, चलो पहले इसके कारण लिख देते हैं। इसके कारण लिखेंगे तो क्या लिखेंगे? माइनस का के क्यू वन बाय ए और इसे खुद के कारण लिखेंगे तो कितना लिखेंगे? प्लस का K Q one by R ठीक है सेंटर अब सारी सारी बातें सेम है, दोबारा एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। अब हमें सिर्फ़ इसको क्या करना है? के से के तो काट देंगे सारे से, ठीक है। अब हमें सिर्फ़ इसको ऐड करना है सूटेबल तरीके से। तो अगर डबल डबल हो रहा है, उनको डबल डबल कर लेते हैं, जैसे ए वाला डबल हो जाएगा आर वाला डबल हो जाएगा तो क्यू बाय एल इस पूरे कबाड़ को इधर ले आते हैं माइनस में Q L plus A is equal to Q one by R और यहाँ पे भी क्यू वन बाय are तो two Q one by R और क्यू बाय ए और यहाँ पे भी क्यू बाय ए तो माइनस का two Q one by A ठीक है? एलसीएम ले लेते हैं कलर भी चेंज कर लेते हैं थोड़ा सा, क्योंकि पक गए एक ही कलर से। तो यहाँ पे अगर एलसीएम लेंगे तो ये बन जाएगा क्यू तो हमने एलसीएम ले लिया है, और यहाँ पर बन जाएगा एल प्लस ए माइनस में एल और ये हो जाएगा एल इंटू में एल प्लस ए ठीक है? ये टू कॉमन आ गया क्यू वन भी कॉमन आ गया, और यहाँ पे हमारा बन गया है ए इंटू में आर और अगर हम एलसीएम देखेंगे तो हमारा एलसीएम बन जाएगा ए माइनस में आर ठीक है? स्टार्टिंग में कोई वो नहीं करेंगे अप्रोक्सीमेशन नहीं करेंगे लास्ट में जाकर के अप्रोक्सीमेशन करेंगे, जो भी सूटेबल अप्रोक्सीमेशन अपने को लगेगा। तो यहाँ से जो Q1 का वैल्यू मेरा निकल करके आ रहा है, वो निकल करके आ रहा है Q into में A इंटू में A R which will be A square R divide में एल इंटू में एल प्लस ए और यहाँ पर हो जाएगा ए माइनस में आर. तो यहाँ पर हम देख पा रहे हैं मल्टीप्लाई में तो कभी भी जो है हम अप्रोक्सीमेशन नहीं मारते हैं, छोटी बड़ी वैल्यू दोनों साथ में रहेंगी। एडिशन में मार सकते हैं वहाँ पर जहाँ पर बड़ी वैल्यू छोटी वाली से माइनस या ऐड हो रही हो, तो वहाँ पर हम यहाँ पर ये वाली चीज देख सकते हैं कि ए बहुत बहुत बड़ा है आर से, तो मैं इसको ए ही लिख पाऊँगा। अगर मैं इसको ए लिख पाऊँगा तो ए ए ऊपर से कट जाएगा, और अगर ए ऊपर से कट जाएगा तो हमारा आंसर यहाँ पे क्यू वन का वैल्यू कितना आ जाएगा, that will be Q A R upon में एल इंटू में एल प्लस ए, ये हमारा आंसर आ जाएगा इसका, ठीक है। ये ए एक ए ऊपर से कट जाएगा, एक ए बच जाएगा, तो this will be our answer. Hopefully सभी को समझ में आ गया। कोई डाउट है तो किसी तरह का पूछ सकते हो। तो अगली बार जब भी इंड्यूस चार्जेस आए तो तुम्हें क्या करना है, पोटेंशियल को इक्वेट करने की कोशिश करना, यही आमतौर पर होता है इंड्यूस चार्जेस के केसेस में, ठीक है। तो ये तुम हल्का सा अपने माइंड में रख सकते हो चीजों को, ठीक है। आमतौर पे अर्थ भी होता है, ठीक है। अब हम आगे क्वेश्चन करते हैं इंड्यूस सीरीज के अंदर।